आदिवासी युवक से बर्बरता के चार आरोपी गिरफ्तार, आरोपियों को लेकर घटनास्थल पर पहुंची पुलिस। मध्य प्रदेश के सिवनी जिले के बरघाट में एक आदिवासी युवक के साथ बेरहमी से मारपीट करने के मामले में गरमाए माहौल के बाद पुलिस ने चार आरोपियों को शनिवार को गिरफ्तार कर लिया है। आरोपियों की गिरफ्तारी के बाद जब पुलिस उन्हें घटनास्थल पर लेकर पहुंची तो लोगों ने आरोपियों को खिलाफ नाराजगी जाहिर किया। आपको बता दें कि बरघाट में भाजपा नेता विजय सूर्यवंशी व उसके परिवार के लोगों ने अपने घर में आदिवासी युवक को उसकी मां के सामने बेरहमी से पिटाई कर उसका वीडियो बनाया था, जिसके बाद नागरिकों सहित आदिवासी समाज में भारी आक्रोश देखने को मिला था। वहीं इस घटना को लेकर आदिवासी समाज द्वारा बरघाट बंद भी कराया गया था, जिसका व्यापारियों ने समर्थन देकर अपनी दुकानें बंद रखी थी। इस संबंध में बरघाट एसडीओपी ललित गठरे ने बताया कि पकड़े गए चार आरोपियों में भोला उर्फ राजेंद्र, अजय सूर्यवंशी, संजय सूर्यवंशी एवं बिक्की को गिरफ्तार किया गया है। आरोपियों को घटनास्थल पर ले जाकर वारदात के विषय में पूछताछ की गई। इस दौरान वहां से कुछ दस्तावेज और युवक से मारपीट करने में उपयोग की गई बेल्ट व कुछ अन्य सामग्री जब्त की गई है। आरोपियों को रविवार को न्यायालय में प्रस्तुत किया जाएगा। पुलिस रिमांड में मिलने पर आरोपियों से आगे आदिवासी युवक से बर्बरता के चार आरोपी गिरफ्तार, आरोपियों को लेकर घटनास्थल पर पहुंची पुलिस। मध्य प्रदेश के सिवनी जिले के बरघाट में एक आदिवासी युवक के साथ बेरहमी से मारपीट करने के मामले में गरमाए माहौल के बाद पुलिस ने चार आरोपियों को शनिवार को गिरफ्तार कर लिया है। आरोपियों की गिरफ्तारी के बाद जब पुलिस उन्हें घटनास्थल पर लेकर पहुंची तो लोगों ने आरोपियों को खिलाफ नाराजगी जाहिर किया। आपको बता दें कि बरघाट में भाजपा नेता विजय सूर्यवंशी व उसके परिवार के लोगों ने अपने घर में आदिवासी युवक को उसकी आदिवासी युवक से बर्बरता के चार आरोपी गिरफ्तार, आरोपियों को लेकर घटनास्थल पर पहुंची पुलिस। मध्य प्रदेश के सिवनी जिले के बरघाट में एक आदिवासी युवक के साथ बेरहमी से मारपीट करने के मामले में गरमाए माहौल के बाद पुलिस ने चार आरोपियों को शनिवार को गिरफ्तार कर लिया है। आरोपियों की गिरफ्तारी के बाद जब पुलिस उन्हें घटनास्थल पर लेकर पहुंची तो लोगों ने आरोपियों को खिलाफ नाराजगी जाहिर किया। आपको बता दें कि बरघाट में भाजपा नेता विजय सूर्यवंशी व उसके परिवार के लोगों ने अपने घर में आदिवासी युवक को उसकी मां के सामने बेरहमी से पिटाई कर उसका वीडियो बनाया था, जिसके बाद नागरिकों सहित आदिवासी समाज में भारी आक्रोश देखने को मिला था। वहीं इस घटना को लेकर आदिवासी समाज द्वारा बरघाट बंद भी कराया गया था।